So hey guys welcome back. तो जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, कुछ दिनों पहले यहाँ पर मैंने नारुतो कार्टून वीडियो को अपलोड किया, जो कि यहाँ पर मेरे ब्लॉक हो चुकी है, आप लोग यहाँ पर देख भी सकते हैं। फिर इसी वीडियो को जब मैंने एडिट करके अपलोड किया तो ये वीडियो मेरी पब्लिक हो गई, इस पर कोई भी copyright क्लेम वगैरह या फिर स्ट्राइक वगैरह अब तक नहीं आई, जबकि मैंने यहाँ पर तीस जनवरी को ये वीडियो को अपलोड किया था। और इसी तरीके से यहाँ पर मैंने कल इन दो वीडियोज़ को यहाँ पर यूट्यूब पर अपलोड किया था। मेरी एक वीडियो यहाँ पर ब्लॉक हो गई और दूसरी वीडियो मेरी ब्लॉक नहीं हुई है, इस पर कोई भी copyright क्लेम वगैरह नहीं है। और ये जो आप लोग ये दोनों वीडियोस वगैरह देख रहे हैं, ये मैंने एक वेब सीरीज से कट करके यहाँ पर यूट्यूब पे अपलोड की है। और आप लोग को पता है वेब सीरीज का अगर आप लोग थर्टी सेकंड का क्लिप भी अपलोड करते हैं यूट्यूब पर तो वो डायरेक्टली ब्लॉक हो जाए, जैसे यहाँ पर मेरी ये वाली वीडियो ब्लॉक हो चुकी है। पर जब इसी वीडियो को यहाँ पर मैंने एडिट करके अपलोड किया तो इस वीडियो में कोई भी copyright क्लेम वगैरह ब्लॉकेज वगैरह नहीं आया। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो पूरी पब्लिक है। तो ये सब यहाँ पर हुआ कैसे कि एक वीडियो यहाँ पर ब्लॉक हो गया और दूसरी वीडियो बिल्कुल पब्लिक है, एक copyright क्लेम तक नहीं है। तो यहाँ पर मैं आप लोग को बता देता हूँ कि ये सब जितना भी सब कुछ होता है ये सब copyright bypass tool की मदद से होता है। बेसिकली आप लोग इसे एक तरीके की एडिटिंग बोल सकते हैं। इसमें क्या करता है, हम लोग जो वीडियो होती है उसको जगह जगह से यहाँ पर जूम इन जूम आउट वगैरह करते रहे, जिस वजह से यूट्यूब का जो copyright सिस्टम होता है वो हमारी वीडियो को डिटेक्ट नहीं कर पाता, विजुअल डिटेक्ट नहीं कर पाता है और हमारी यूट्यूब पर वीडियो होती है वो ब्लॉक नहीं होती है। पर अगर आप लोग की वीडियो पर सॉन्ग वगैरह होगा तो यहाँ पर वो डिटेक्ट हो जाएगा, उस पर copyright क्लेम जनरेट हो जाएगा। पर अगर आप लोग किसी मूवी को, टीवी सीरियल को या फिर कार्टून वगैरह को आप लोग अपलोड करेंगे copyright bypass tool का यूज़ करके, तो उस पर आप लोगों को कोई ब्लॉकेज वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेगा, ना ही आप लोग के वीडियो पर स्ट्राइक वगैरह आएगी। तो आज की इस वीडियो में आप लोग को यही सब कुछ बताने वाला हूँ कि copyright bypass tool basically होता क्या और आप लोग इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं और ये आप लोग को मिलेगा कहाँ से। सो आप लोग को वीडियो को लास्ट तक वॉच करना। अगर आप लोग वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप कर रहे हैं तो आप लोग पूरा मेथड नहीं समझ पाए कि आप लोग कैसे यूज़ करना और कैसे आप लोग को ये मिलेगा। सो वीडियो को लास्ट तक वॉच करना, वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलेगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले यहाँ पर मैं आप लोग को ये बता देता हूँ कि जो हमारा copyright bypass tool वगैरह होता है वो एक तरीके से हम एडिटिंग बोल सकते हैं कि हम अपने वीडियो को एडिट करते हैं। और मैं आप लोग को यही बता देता हूँ कि ये जो बाईपास टूल वगैरह होता है इसे आप लोग अपने फ़ोन में यूज़ नहीं कर सकते। इसके लिए आप लोग के पास पीसी या लैपटॉप वगैरह होना चाहिए, क्योंकि आप लोग इसे सीएमडी के थ्रू ही रन कर पाएंगे। तो अब यहाँ पर मैं आप लोग को ये बता देता हूँ कि ये copyright bypass tool होता कैसे और आप लोग इसे यूज़ वगैरह कैसे कर सकते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर मेरे पास एक copyright bypass tool की जिप फाइल पड़ी हुई है। अगर आप लोग इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे तो आप लोग के पास कुछ ऐसा फोल्डर ओपन होकर आ जाएगा आप लोग के पीसी या लैपटॉप में। आप लोग को मैंने यहाँ पर पहले ही बता दिया कि आप लोग इसे अपने फ़ोन में यूज़ नहीं कर सकते हैं। जिप फाइल एक्सट्रैक्ट करने के बाद आप लोग के सामने जो फोल्डर बन के आएगा, जो मेन काम वो आप लोग का इसी फोल्डर में रहने वाला है। इस फोल्डर में जब आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग को एक और फोल्डर देखने के लिए मिलेगा, YouTube copyright bypass tool. Simply आप लोग को इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग को काफ़ी ज़्यादा फीचर्स वगैरह देखने के लिए मिलेंगे, मतलब कि आप लोग किस तरीके की एडिटिंग करना चाहते हैं अपने वीडियो में। यहाँ पर आप लोग को काफ़ी अलग अलग तरीके की एडिटिंग देखने के लिए मिल, जैसे यहाँ पर हमारा सेंटर जूम्ड रिपीट है, Corner zoom repeat है, repeat and corner zoom in out. तो इस तरीके से यहाँ पर आप लोग को ढेरों एडिटिंग के इफेक्ट वगैरह देखने के लिए मिल जाते हैं। पर सबसे मेन काम यहाँ पर हमारा आ जाता है इन दो फोल्डर्स के ऊपर। यहाँ पर जो हमारे थर्ड वाला फोल्डर है ऑड करके, ये हमारा किसी भी काम का, यहाँ पर जो हमारा मेन काम वो इन दो फोल्डर्स के थ्रू ही होगा। तो यहाँ पर जो आप लोग को ऊपर इनपुट वाला फोल्डर देखने के लिए मिलता है, बेसिकली आप लोग को इस वाले फोल्डर में अपनी वीडियो को इम्पोर्ट करना पड़ेगा जिस भी वीडियो को आप लोग copyright फ्री करना चाहते हैं। इनपुट वाले फोल्डर में आप लोग को अपने नॉर्मल वीडियो को रहना है। इसके बाद आप लोग को प्रोसेसिंग वगैरह करना। प्रोसेसिंग के बाद यहाँ पर जो आपकी वीडियो होगी जो copyright फ्री होकर आएगी वो यहाँ पर आप लोग के आउटपुट वाले फोल्डर में रहेगी। अभी यहाँ पर जो मेरे दोनों फोल्डर्स वगैरह वो दोनों के दोनों यहाँ पर खाली, क्योंकि यहाँ पर अभी मैंने कोई भी वीडियो copyright फ्री नहीं किया। पर यहाँ पर मैं आप लोग करके दिखा देता हूँ कि आप लोग किस तरीके से ये सब यूज़ करना है। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर एक वीडियो को रख रखा है जो कि यहाँ पर एक कॉपीराइटेड वीडियो है। ये क्लिप मैंने एक दो दिन पहले आई एक वेब सीरीज से कट करके निकाली। अगर मैं इस क्लिप को डायरेक्टली यूट्यूब पे अपलोड करूँगा तो यहाँ पर मेरी जो वीडियो है ब्लॉक हो जाए। इसको मैंने पहले से यूट्यूब पे अपलोड करके देख रखा है कि इस पे ब्लॉकेज वगैरह आ रहा है। अब आप लोग को इस वाली वीडियो को copyright फ्री कैसे करना, सिर्फ इसी को नहीं, अगर आप लोग किसी मूवी को करना चाहते हैं, टीवी सीरियल को करना चाहते हैं या फिर किसी कार्टून एनिमे वीडियो करना चाहते हैं तो इन सब का जो प्रोसेस है बिल्कुल सेम प्रोसेस रहने वाला। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोग करना क्या, आप लोग को इस वाली वीडियो को सिंपली कट कर लेना जहाँ पर भी आप लोग की ये वीडियो है। तो मैं इस वाली वीडियो को कट कर लेता हूँ। करने के बाद जैसा कि यहाँ पर मैंने आप लोग को बताया कि आप लोग को इनपुट वाले फोल्डर पे जाना है और अपनी उस वाली वीडियो को पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पर जो मेरी कॉपीराइटेड वीडियो हो वो इनपुट वाले फोल्डर पे इंपोर्ट हो चुके हैं। इसके बाद यहाँ पर आप लोग क्या करना है, यहाँ पर आप लोग को बैक आ जाना है और बैक आने के बाद यहाँ पर आप लोग काफी सारे फीचर्स वगैरह देखने के लिए मिल जाएंगे, मतलब कि एडिटिंग इफेक्ट वगैरह देखने के लिए मिलेंगे। आप जो भी यूज़ करना चाहे आप उसे यूज़ कर सकते हैं अपने वीडियो में से copyright हटाने के लिए। पर यहाँ पर जो मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ वो यहाँ पर मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि मैं कौन सा इफेक्ट यूज़ करता हूँ जिससे जो मेरी वीडियो होती है बिल्कुल ही copyright फ्री हो जाती है। तो मैं जिस इफेक्ट का यूज़ करता हूँ उसका नाम है यहाँ पर two I multi zoom moving repeat. इस वाले इफेक्ट को यहाँ पर मैं यूज़ करता हूँ अपने वीडियो को copyright फ्री बनाने के लिए। वैसे तो यहाँ पर आप लोग काफ़ी सारे और भी इफेक्ट देखने के लिए मिल जाएंगे, पर मैं इस वाले इफेक्ट को पर्सनली इसलिए यूज़ करता हूँ क्योंकि इस वाले इफेक्ट को जब मैं यूज़ करता हूँ तो मेरी वीडियो में कोई भी क्वालिटी वगैरह बेकार नहीं होती, मतलब कि किसी व्यूअर को देखने में प्रॉब्लम वगैरह नहीं आती, इसलिए मैं यहाँ पर इस वाले इफेक्ट को ही यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग को इफेक्ट यूज़ करने के सिंपली आप लोग को जिस वाले इफेक्ट को भी यूज़ करना है इस पर यहाँ पर आप लोग को डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग को जो सी एम डी होगा वो यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा और नीचे की साइड से यहाँ पर आप लोग को टाइमिंग वगैरह देखने के लिए मिलेगी कि यहाँ पर कितने टाइम की जो आपकी वीडियो है वो प्रोसेस हो चुकी है, मतलब उसमें से copyright फ्री जा चुका है। जैसे यहाँ पर अभी टाइमिंग चल रही है उन्नीस सेकंड बीस सेकंड। यहाँ पर जो मेरी वीडियो वो पाँच मिनट की है तो यहाँ पर हमें पाँच मिनट तक वेट करना पड़ेगा जब तक यहाँ पर पाँच मिनट पूरा कंप्लीट नहीं हो जाता है। और जैसे ही हमारी जो वीडियो वो कंप्लीट हो जाएगी, ये जो हमारे सी एम होता है वो अपने आप ही बंद हो जाएगा। मतलब कि आप समझ जाइए कि आपकी जो वीडियो है वो पूरी तरीके से copyright फ्री बन चुकी। तो तब तक यहाँ पर हम वेट कर लेते जब तक हमारी जो वीडियो वो copyright फ्री बन जाती है। तो यहाँ पर जो हमारा सीएमडी था वो यहाँ से कट चुका है। इसका मतलब ये है कि हमारी जो वीडियो वो copyright फ्री हो चुकी है और copyright फ्री होने के बाद हमारी जो वीडियो वो यहाँ पर आउटपुट वाले फोल्डर में आ जाती है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारी वीडियो वो आउटपुट वाले फोल्डर में आ भी चुकी है और इसका जो लेंथ और यहाँ पर जो साइज वगैरह होता है वो बिल्कुल सेम ही होता है, जो कि आपकी ओरिजिनल वीडियो का होता है वही यहाँ पर सेम होता है, कोई भी डिफरेंस वगैरह यहाँ पर नहीं आता। अब हमारी ये जो वीडियो ये बिल्कुल copyright फ्री हो चुकी है और अगर आप लोग चाहें तो आप लोग इस वाली वीडियो को यूट्यूब पे अपलोड कर सकते हैं। आप लोग कोई भी copyright क्लेम वगैरह कुछ भी नहीं आएगा। यहाँ पर मैं आप लोग को अपलोड भी करके दिखा देता हूँ वीडियो। तो यहाँ पर मैं अपने उस वाली वीडियो को अपलोड कर देता हूँ जो कि यहाँ पर आउटपुट वाले फोल्डर में एडिट होके आई है और हमारी जो वीडियो उसकी अपलोडिंग स्टार्ट की है। तो यहाँ पर जो हमारी वीडियो वो अपलोड हो भी चुकी है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमारी वीडियो पर कोई भी रिस्ट्रिक्शन वगैरह नहीं है, कोई भी यहाँ पर copyright क्लेम या फिर ब्लॉकेज वगैरह नहीं है। हमारी जो वीडियो उसकी विजिबिलिटी यहाँ पर पब्लिक आ चुकी है, आप लोग यहाँ पर देख भी सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पर आप लोग copyright bypass tool का यूज़ करके आप लोग अपने किसी भी वीडियो को copyright फ्री बना सकते हैं, चाहे वो कोई भी मूवी हो, सीरियल हो या फिर कार्टून वगैरह कुछ भी हो। आप लोग किसी भी विजुअल क्लेम को यहाँ पर आप लोग copyright फ्री कर सकते हैं। और मैं यहाँ पर आप लोग को एक बात और बताता हूँ कि ये जो copyright bypass tool है ये आप लोग सिर्फ अपने पीसी या लैपटॉप में ही यूज़ कर सकते हैं, आप लोग अपने फ़ोन में इसे यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि आप लोग के फ़ोन में सीएमडी विंडोज़ वगैरह नहीं होता इस वजह से। तो अब बात आती है कि आप लोग को ये YouTube copyright bypass tool मिलेगा कहाँ से और आप लोग को कौन देगा। तो यहाँ पर मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ कि आप लोग को बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा मेरे Telegram Channel पे। मेरे Telegram Channel का नाम है अल्फा टेक, उसकी लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आप लोग टेलीग्राम पे जाके अल्फा टेक जीरो टू को भी सर्च कर सकते हैं। आप लोग मेरे Telegram Channel को जाके ज्वाइन कर लीजिए, आप लोग को वहाँ पर copyright bypass tool मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से उसे डाउनलोड कर सकते हो और अपने पीसी या लैपटॉप में यूज़ कर सकते हैं अपने वीडियोस को copyright फ्री बनाने के लिए। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग सब कुछ ठीक तरीके से समझ गए होंगे copyright bypass tool की मदद से और आप लोग को यही पता लग गया हो कि आप लोग को उसे कैसे यूज़ करना है, अपनी वीडियो को copyright फ्री कैसे बनाना है। अगर आप लोग को अब भी कोई प्रॉब्लम वगैरह है तो सिंपली यहाँ पर आप लोग नीचे कमेंट मुझसे पूछ सकते हैं आप लोग की जो भी क्वेरी या फिर प्रॉब्लम वगैरह है। और अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, फ्यूचर में इसी टाइप की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना।